नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News और मैं हूं आपके साथ नुपुर सक्सेना। चलिए बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। देवभूमि उत्तराखंड में पिछले 24 घंटे में जो सियासी भूचाल चल रहा था, अब वह थमने की ओर है। त्रिवेंद्र सिंह रावत के इस्तीफे के बाद अब तीरथ सिंह रावत राज्य के नए मुख्यमंत्री हो गए। बुधवार को देहरादून में भारतीय जनता पार्टी के विधायक दल की बैठक हुई। इस दौरान नए मुख्यमंत्री का नाम सामने आया। माना यह जा रहा है कि अगर नए मुख्यमंत्री, आपको बता दें कि तीरथ सिंह रावत उत्तराखंड के गढ़वाल लोकसभा क्षेत्र से सांसद है, वह उत्तराखंड बीजेपी के अध्यक्ष भी रह चुके हैं, अभी बीजेपी के राष्ट्रीय सचिव हैं। गौरतलब है कि देवभूमि उत्तराखंड में सियासत बहुत ही तेजी से अपना रुख बदल रही है। पार्टी विधायकों द्वारा व्यक्त की गई नाराजगी के बाद मंगलवार को त्रिवेंद्र सिंह रावत ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद अब नए मुख्यमंत्री का ऐलान किया गया है। वहीं बैठक में केंद्रीय पर्यवेक्षक के रूप में भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह के साथ बीजेपी के उत्तराखंड प्रभारी दुष्यंत कुमार गौतम समेत सभी विधायक मौजूद रहे। तीरथ सिंह रावत अब उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री होने वाले हैं और आज ही चार बजे शपथ लेने वाले हैं। कल ही आपको बता दें, त्रिवेंद्र सिंह रावत ने सीएम पद से इस्तीफा दिया था और अब ये तस्वीर साफ हो चुकी है कि तीरथ सिंह रावत ही उत्तराखंड के अगले मुख्यमंत्री होंगे। तीरथ सिंह रावत उत्तराखंड के पहले शिक्षा मंत्री भी रह चुके हैं और वो अभी गढ़वाल से बीजेपी सांसद है। बीजेपी विधायक दल की बैठक में बड़ा फैसला लिया गया है, औपचारिक ऐलान भी हो चुका है। त्रिवेंद्र सिंह रावत के उत्तराखंड सीएम से पद से इस्तीफे के बाद ये चर्चा तेज थी कि राज्य का अगला सीएम कौन होगा और अब तस्वीर साफ हो चुकी है कि तीरथ सिंह रावत ही उत्तराखंड के अगले मुख्यमंत्री होंगे। तीरथ सिंह रावत गढ़वाल से बीजेपी सांसद है और अब वे उत्तराखंड के सीएम बनने वाले हैं। तीरथ सिंह रावत साल 2000 में नवगठित उत्तराखंड के पहले शिक्षा मंत्री भी बने थे और 2007 में उत्तराखंड बीजेपी के प्रदेश महामंत्री भी चुने गए थे। वे राज्य चुनाव अधिकारी और प्रदेश सदस्यता प्रमुख भी रह चुके हैं।